हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल HPShiksha में। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण युद्ध अभ्यास जो आयोजित हुए हैं 2020 को। तो इसको डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल HPShiksha को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जानते हैं मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास किन देशों के बीच में हुआ। तो फ्रेंड्स, ये जो देश थे ये हैं भारत और अमेरिका। तो फ्रेंड्स, ये जो भारत अमेरिका जो हैं ये पहले से ही उन्नीस सौ बानवे से ही ये आपस में युद्ध अभ्यास कर रहे हैं और उसके बाद ये 2015 में जापान को भी इसमें जोड़ लिया गया और ऑस्ट्रेलिया में 2020 में ऑस्ट्रेलिया को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो चार देश मिलकर ये युद्ध अभ्यास कर रहे हैं इस बार। तो ये जो पहला संस्करण हुआ है मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास का, तो ये हुआ है बंगाल की खाड़ी में। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहला संस्करण जो हुआ है वो हुआ है बंगाल की खाड़ी में और जो दूसरा संस्करण हुआ है वो हुआ है पश्चिम हिंद महासागर में। तो फ्रेंड्स, ये दूसरा संस्करण भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पश्चिम हिंद महासागर में ये दूसरा संस्करण हुआ है, यानी कि ये जो हुआ है ये हुआ अरब सागर में इसका जो आयोजन हुआ है दूसरा संस्करण का। तो चलिए अगले युद्ध अभ्यास को जानते हैं। अगला युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये कैरेट युद्ध अभ्यास है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कैरेट का जो पूरा नाम है वो है cooperation afloat readiness and training. तो फ्रेंड्स, ये जो नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो हुआ है ये दो देशों के बीच हुआ है, बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में ये युद्ध अभ्यास हुआ है। और, और ये जो इसका आयोजन जो किया गया है कैरेट युद्ध अभ्यास का, तो ये किया गया है बंगाल की खाड़ी में। तो फ्रेंड्स, ये आपको पता चल गया होगा कैरेट युद्ध अभ्यास जो हुआ है ये हुआ है बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में और इसका आयोजन हुआ है बंगाल की खाड़ी में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स मालाबार युद्ध अभ्यास और कैरेट नौसेना युद्ध अभ्यास। तो अब जानते हैं सिम्बैक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में हुआ है। तो जो सिम्बैक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास है ये हुआ है भारत और सिंगापुर के बीच में। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो ये युद्ध अभ्यास हुआ है ये हुआ है भारत और सिंगापुर के बीच में और ये जो आयोजित किया गया है ये किया गया है अंडमान सागर में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सिम्बैक्स युद्ध नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो हुआ है ये हुआ है भारत और सिंगापुर के बीच में और आयोजित हुआ है ये अंडमा, अंडमान सागर में। तो फ्रेंड्स, इसके बाद एक और है सिट सिटम्बैक्स है, वो भी भारत, ये आगे फ्रेंड्स सिटम्बैक्स जो नौसैनिक युद्ध अभ्यास है ये हुआ है। इसमें जो देश जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो कर रहे हैं भारत, सिंगापुर और थाईलैंड। तो फ्रेंड्स, जो सिम्बैक्स था उसमें सिर्फ भारत और सिंगापुर इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे थे, परंतु जो सिटी सिटम्बैक्स है इसमें भारत, सिंगापुर और थाईलैंड ये तीनों देश कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये भी इसका आयोजन भी अंडमान सागर में हुआ है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये सिम्बैक्स और सिटम्बैक्स। तो इसमें जो सिम्बैक्स है उसमें दो देश शामिल हैं और सिटम्बैक्स में तीन देश शामिल हैं और जो ये तीसरा देश शामिल है वो है थाईलैंड।
सीटम BANKS में। तो आगे देखते हैं अगला नौसैनिक युद्ध अभ्यास कौन सा है। तो ये बोंगो सागर नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 में इसका आयोजन किया गया है और इसमें जो देश शामिल हैं वो हैं भारत और बांग्लादेश। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी फ्रेंड्स, भारत और बांग्लादेश के बीच में ये नौसैनिक युद्ध अभ्यास हुआ है और इसका जो आयोजन हुआ है ये हुआ है बंगाल की खाड़ी में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बंगाल की खाड़ी में बोंगो सागर नौसैनिक युद्ध अभ्यास का आयोजन हुआ है। तो आगे देखते हैं इंद्र नौसैनिक युद्ध अभ्यास। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंद्र नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 में हुआ है और ये जो दो देशों के बीच में हुआ है वो हुआ है भारत और रूस के बीच में। और इसका जो आयोजन किया गया है 2020 में वो किया गया है बंगाल की खाड़ी में। तो फ्रेंड्स मैक्सिमम बंगाल की खाड़ी में ही युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया है। तो आगे देखते हैं जिमैक्स नौसेना युद्ध अभ्यास किस किन दो देशों के बीच में हुआ है। तो ये जिमैक्स जो नौसैनिक युद्ध अभ्यास है वो भारत और जापान देश के बीच में हुआ है और इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है उत्तर अरब सागर में, यानी कि इसका जो आयोजन हुआ है वो उत्तरी अरब सागर में हुआ है। तो फ्रेंड्स अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में काफ़ी डिफरेंस है। अरब सागर एक साइड है और बंगाल की खाड़ी दूसरी साइड है। तो ये इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है उत्तरी अरब सागर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 ये किन देशों के बीच में हुआ है। तो फ्रेंड्स ये पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास कई देशों के बीच में हुआ है। तो पहला ये हुआ था, ये 2020 में हुआ है, ये भी ये भारत और पहली बार जो हुआ था वो हुआ था भारत और अमेरिका में, और दूसरी बार जब हुआ 2020 में तो ये हुआ भारत और जापान के बीच में। और फ्रेंड्स ये जो तीसरी बार हुआ ये हुआ भारत और फ्रांस के फ्रांस में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये तीनों। और अभी जो दिसंबर में इसका जो आयोजन हुआ हो हुआ हो रहा है, 4 दिसंबर को इसका आयोजन हो रहा है। तो ये जो आयोजन हो रहा है किन दो देशों के बीच में हो रहा है, तो ये हो रहा है भारत और रूस के बीच में इसका आयोजन हो रहा है। और कहाँ पे आयोजित हो रहा है ये, ये हो रहा है पूर्वी हिंद सागर में। तो फ्रेंड्स अभी जो इसका आयोजन हो रहा है वो है भारत और रूस में इसका आयोजन हो रहा है। तो फ्रेंड्स प्रश्न क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं आपका कि इनमें से कौन से जो देश हैं पार्टिसिपेट किया है इस पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास में। तो फ्रेंड्स ये आपको याद रखना है, अमेरिका ने इसका इसको इसमें जो पार्टिसिपेट किया है, जापान ने इसमें पार्टिसिपेट किया, फ्रांस ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है और रूस भी रूस ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास, ये कंफ्यूज करने के लिए आपको क्वेश्चन इस टाइप का आ सकता है। तो आगे देखते हैं इंद्रधनुष नौसैनिक युद्ध अभ्यास। तो फ्रेंड इंद्रधनुष फाइव जो है नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो हुआ है ये हुआ है भारत और यूके देश के बीच में हुआ है। तो और इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है उत्तर प्रदेश के हिंडन में। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डिफरेंट स्टेट में इसका आयोजन हुआ है और इंद्रधनुष इसका फाइव नाम है। जैसे कि इंद्रधनु, इंद्र वहाँ पे पढ़ रहे थे तो वो जो आयोजन था वो भारत और रूस के बीच में हो रहा था, परंतु यहाँ पे इंद्र, यहाँ पे धनुष भी लगा हुआ है, तो ये जो इसका आयोजन हुआ है ये भारत और यूके के बीच में हुआ है। तो इंद्र जो हुआ है वो भारत और रूस के बीच में हुआ है और इंद्रधनुष जो हुआ है वो भारत और यूके के बीच में हुआ है। तो और इसका आयोजन किया गया है उत्तर प्रदेश के हिंडन में। तो चलिए आगे देखते हैं, नसीम अल बहार नौसैनिक युद्ध अभ्यास किसके बीच में हुआ है? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं जिसकी तरफ हम काफ़ी कम ध्यान देते हैं। तो ये जो इसका आयोजन हुआ है ये हुआ है भारत और ओमान के बीच में, और इसका जो आयोजन हुआ है ये हुआ है गोवा में। तो फ्रेंड्स ये भी डिफरेंट स्टेट स्टेट का है, गोवा में इसका आयोजन हुआ है नसीम अल बहार का। तो चलिए आगे देखते हैं, मैरिन गार्डियन नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैसे भी चीन और पाकिस्तान की अपनी अलग ही रणनीति है। तो इनका जो आयोजन हुआ है ये हुआ है चीन और पाकिस्तान के बीच में इसका, इन देशों का आयोजन हुआ है। और जो इसका, जो ये आयोजित किए गए हैं वो किस स्थान पे आयोजित किए गए हैं? तो ये जो युद्ध अभ्यास है वो आयोजित किया गया है पाकिस्तान के कराची बंदरगाह में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं संप्रीति नौसैनिक युद्ध अभ्यास। तो फ्रेंड्स ये समृद्धि जो है, संप्रीति नाइन नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो हो, हुआ है, होता है या होता रहा है, पहले से भी ये होता है, 2019 में भी हुआ था इसका आयोजन। भारत और बांग्लादेश में ये युद्ध अभ्यास होता है। और ये जो इसका आयोजन किया गया है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। जो इसका आयोजन किया गया है ये किया गया है मेघालय के उमराई में। तो फ्रेंड्स कभी मेघालय की जगह वो उम, कई प्लेस ही पूछ लेता, तो ये हुआ है जो हुआ है उमरोई में इसका आयोजन हुआ है समृद्धि नाइन नौसैनिक युद्ध अभ्यास का। तो चलिए आगे देखते हैं, अजय वॉरियर नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 किन देश के, किन दो देशों के बीच में हुआ? तो फ्रेंड्स जो अजय नौसैनिक युद्ध अभ्यास है वो हुआ है भारत और यूके के बीच, और इसका जो आयोजन किया गया है वो यूके में किया गया है और इस प्लेस का नाम है सेल्सबरी प्लेन में इसका आयोजन हुआ है अजय वॉरियर। तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है अजय वॉरियर नौसैनिक युद्ध अभ्यास। अब देखते हैं सारिक सारेक्स 2020 युद्ध अभ्यास 2020, तो ये किसके बीच आयोजन हुआ है फ्रेंड्स? इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है भारतीय तट रक्षा बल द्वारा इसका आयोजन किया गया है। और ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ है गोवा के वास्को में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये अपनी ही कंट्री में इसका आयोजन हुआ है। और किसके द्वारा हुआ है? ये हुआ है आईजीसी के द्वारा इसका आयोजन हुआ है। तो चलिए आगे देखते हैं, बीमस्टेक डी मैक्स युद्ध अभ्यास 2020 किन किन देशों के बीच में हुआ? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे भी बीमस्टेक में जो कंट्री हैं वो टोटल सेवन कंट्री हैं, जैसे कि हमारे पड़ोसी देश हैं पाकिस्तान, पाकिस्तानी सॉरी इसमें अफ़गानिस्तान हो गया, भूटान हो गया, म्यांमार हो गया, इसमें जो सात सेवन कंट्री हैं, श्रीलंका इसमें होगी। तो ये जो युद्ध अभ्यास आयोजित करते हैं और ये इसका जो आयोजन हुआ ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ उड़ीसा के भुवनेश्वर में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बिम्स्टेक में जो कंट्री शामिल है वो सात कंट्री शामिल हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है अपने आप में। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, अब मैंने आपके लिए एमसीक्यू बनाए हैं ताकि आपने कितना इसको सीखा है। तो चलिए एमसीक्यू जरिए सीखते हैं, इससे आपको और आसानी से आप इस चीज़ को सीख पाओगे। मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास 2020 में किन देशों के बीच में हुआ? तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया भारत और अमेरिका पहले इसका आयोजन करते थे। नाइनटी नाइनटीन नाइन्टी टू से ये स्टार्ट हुआ था। उसके बाद 2015 में जापान भी इसमें शामिल हो गया और 2020 में ऑस्ट्रेलिया इसमें शामिल हो गया। तो ये जो सभी कंट्री हैं वो आती हैं मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास में। इन इन्होंने चारों कंट्री ने इसका आयोजन किया है। तो यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इनमें से सभी कंट्री ने मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास में अपना अब ये शामिल हुए हैं मालाबार नौसेना युद्ध अभ्यास में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अजय वॉरियर युद्ध अभ्यास 2020 में किन दो देशों के बीच में हुआ है? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपका रिवीजन हो रहा है अभी। अजय वॉरियर युद्ध अभ्यास जो है वो आ, इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ भारत और यूके के बीच में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यूके में ही इसका आयोजन हुआ है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंद्रधनुष नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 में किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ है? तो फ्रेंड्स इंद्रधनुष मैंने आपको बताया था, जो इंद्र था वो रूस के बीच में होता था और ये जो धनुष है ये होता है भारत और यूके के बीच में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इंद्रधनुष फाइव जो है वो भारत और यूके के बीच में होता है। अगर इंद्र होता तो ये भारत और रूस के बीच में होता। अगला क्वेश्चन है, पासेक्स नौसैनिक नौसैनिक युद्ध अभ्यास 2020 किन दो देशों के बीच में हुआ? तो पासेक्स नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो है वो हुआ है फ्रेंड्स इसमें भारत के साथ, भारत तो इसमें था ही था पासेक्स में, और इसमें जो सभी और देश भी शामिल हुए हैं। रूस इसमें शामिल है पासेक्स में, जैसे आपने ऊपर पढ़ा था, ये अभी इसका आयोजन हो रहा है पासेक्स का। यूएसए इसमें पहले ऑलरेडी था, जापान भी इसमें शामिल हुआ है। तो इसमें जो सभी राइट आंसर होगा वो होगा इनमें से सभी। पासेक्स युद्ध, पासेक्स जो ये नौसैनिक युद्ध अभ्यास है इसमें सभी जो कंट्री हैं इन्होंने पार्टिसिपेट किया, भारत, रूस, यूएसए और जापान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इनमें से सभी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, मैरीन गार्डियन 2020 नौसैनिक युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में हुआ है? तो फ्रेंड्स मैरीन जो गार्डियन नौसैनिक युद्ध अभ्यास है, मैंने आपको बताया ये किन देशों के बीच में हुआ है। तो ये जो हुआ है ये फ्रेंड्स मैरीन गार्डियन जो युद्ध अभ्यास हुआ है वो हुआ है, इसमें थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे होगा पाकिस्तान और चाइना के बीच में ये नौसैनिक युद्ध अभ्यास हुआ है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको ऊपर बताया था मैरीन गार्डियन 2020 नौसैनिक युद्ध अभ्यास जो हुआ है ये हुआ पाकिस्तान और चीन के बीच में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। तो चलिए अगला देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये एमसीक्यू थे, अब मैंने थोड़े एक्स्ट्रा फैक्ट डाले हैं जो 2019 में भी युद्ध हुए थे, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। युद्ध अभ्यास जो युद्ध इसका नाम है युद्ध अभ्यास का, ये जो दो देशों के बीच होता है ये होता है भारत और यूएसए के बीच में ये युद्ध होता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये भी पूछ लेते हैं कि युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच होता है, तो ये होता है भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच। और वज्र प्रहार की बात करें तो ये भी होता है भारत और यूएसए के बीच। और मित्र शक्ति की बात करें तो ये होता है भारत और श्रीलंका के बीच में। और मित्र शक्ति जो ये फ्रेंड्स आपने याद रखना है, मित्र शक्ति युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में होता है, तो ये होता है भारत और श्रीलंका के बीच में। और सूर्य किरण युद्ध अभ्यास की बात करें तो ये जो आयोजित होता है दो देशों के बीच, ये होता है भारत और नेपाल के बीच में। सूर्य किरण काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये मित्र शक्ति दोनों इंपॉर्टेंट हैं। गरुड़ शक्ति की बात करें तो ये जो है गरुड़ शक्ति जो है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में ये युद्ध आयोजित होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। हैंड इन हैंड्स फ्रेंड्स ये 2019 के एंड में हुआ था, ये युद्ध अभ्यास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये होता है भारत और चाइना के बीच में, काफ़ी important friends. Hand in hand जो नौसैनिक युद्ध अभ्यास है ये होता है भारत और चीन के बीच में। और फ्रेंड्स दस्तलिक ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी ये जो युद्ध अभ्यास होता है ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट युद्ध अभ्यास। तो फ्रेंड्स मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया है डिटेल के साथ साथ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को like, share, comment and subscribe कर सकते हैं। Thanks for watching.